गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप लोग जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे, यानी कि जिस वीडियो के लिए इंतज़ार कर रहे थे, तो उस सभी का आपका इंतज़ार आज ख़त्म हो गया है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पर employ provident fund organisation India यानी कि epfo यानी PF के बारे में, यानी कि PF का पैसा निकालने के लिए आपको क्या-क्या प्रोसेस करना होगा और कैसे-कैसे पैसा निकलेगा और कितना पैसा रहता है। मैं इसमें आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा कि आपको पैसा विड्रॉवल कैसे करना है, PF का पैसा कैसे निकालना है। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। PF से रिलेटेड और सारे वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें आपको मैं आ, सभी डिटेल जितना भी PF से रिलेटेड होगा मैं सभी जानकारी दे दूंगा। तो इसमें मैं आपको बताना हूँ बताने वाला हूँ कि केवल आपको इसमें PF का पैसा कैसे निकाला जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको इस वाले वेबसाइट पर चले आना है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहां से इस वाले वेबसाइट पर चले आएंगे। जो यहाँ पर आपका वेबसाइट दिया गया है इस वाले वेबसाइट पर चले आएंगे। और सबसे पहले क्या करना है कि आपके पास यूएन नंबर होना चाहिए एक, जो आपको यूएन नंबर होता है यहाँ पर आपको फिलअप करना होगा। और यूएन नंबर फिलअप करने के बाद एक पासवर्ड आपका बना हुआ, तो इसमें पासवर्ड फिलअप करना है। इसके बाद ये वाला कैप्चा बॉक्स है, ये वाला बॉक्स में फिलअप कर देना है ये वाला कैप्चा को। इसके बाद आपको सिंपली साइन इन वाले सेक्शन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सारा डिटेल फिल करके लॉगिन कर ले। तो मैं अपने यहाँ पर सारा डिटेल फिलअप कर चुका हूँ, जैसा कि यहाँ पर यूएन नंबर और इसके बाद यहाँ पर पासवर्ड, इसके बाद ये वाला कैप्चा इस वाले बॉक्स में फिलअप कर लिया हूँ। इसके बाद यहाँ पर साइन इन वाला सेक्शन है, इस पर आपको एक बार क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करके शो कर देता हूँ। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आप इस तरह से लॉगिन हो जाओगे। तो यहाँ पर लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन आएगा, एक फाइल नाउ का, एक लेटर का। तो इस वाले अलर्ट को क्या करना है कि आपको लेटर कर लेना है। लेटर करने के बाद आपको पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा और पेज में आपको देखने को यहाँ पर आपको मिलेगा एक होम पेज, एक व्यू, एक यहाँ पर मैनेज, इसके बाद अकाउंट, इसके बाद यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी जानकारी यहाँ पर दिया गया है। साथ में आपको यहाँ पर जैसा कि यहाँ पर आप जो पैसा निकालना चाहेंगे तो यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज वाले सेक्शन है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो आपको ऑनलाइन पैसा निकालने से पहले आपको देखना होगा अपना पासबुक या आपके पासबुक में कितना पैसा है। तो आप आपके पासबुक में जो भी पैसा होगा यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। मैं इसका प्रोसेस यहाँ से नहीं बताऊँगा आपकी पासबुक चेक करने के लिए, आ, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको ऐसे मैं दिखाता हूँ यहाँ पर प्रॉब्लम इनका क्या है। इनका प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर आप जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपको फिर से यहाँ पर लॉगिन करने का सेक्शन आएगा। यहाँ पर लॉगिन करेंगे, यूजर आईडी और पासवर्ड डालकर और यहाँ पर कैप्चा डालकर यहाँ पर लॉगिन वाले सेक्शन पर क्लिक कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको क्लिक करके शो कर दूँगी इनका प्रॉब्लम क्या है, इसलिए मैं आपको पासबुक नहीं दिखा रहा हूँ। मैं इनका सारा डिटेल फिल कर चुका हूँ। इसके बाद लॉगिन वाले सेक्शन पर क्लिक कर लेंगे, आप इस तरह से लॉगिन हो जाएंगे।
आप इस तरह से पेज में लॉगिन हो जाओगे और लॉगिन हो जाने के बाद आपको पेज कुछ यहाँ, यहाँ पर आपको सिलेक्ट मेंबर आईडी का आएगा, यहाँ पर ऑप्शन, यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है मेंबर आईडी। चलिए मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ और इस तरह से सिलेक्ट करने के बाद आपको पेज इस तरह से तीन पेज ओपन होगा। पहले ये तीन पेज ओपन नहीं होता था। यहाँ लिखा हुआ व्यू ईयरली न्यू ईयर और व्यू क्लेम स्टेटस, यानी जो अभी पिछले बार आपने क्लेम किया हो तो यहाँ पर दिखाएगा। इसके बाद व्यू पासबुक ओल्ड फुल, यानी कि पहले वाला पूरा जो डिटेल होगा यहाँ पर दिखाएगा। तो चलिए मैं आपको ओल्ड वाले पर क्लिक करके देख लूँ, क्योंकि यहाँ पर फुल पासबुक दिखाएगा पूरा। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से पेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको इस तरह से पेज देखने को मिल रहा है, जैसे कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ है कि dear member, for viewing member passbook filling of a nominee is compulsory, यानी कि जो जिनका भी नॉमिनी में नाम ऐड किया हुआ होगा, यानी कहने का मतलब कि आपको जो PFO निकाल रहे हैं, जो PF का पैसा निकाल रहे हैं, तो आपका नॉमिनी में नाम अगर ऐड होगा, जिनका वेरीफाई होगा नॉमिनी का नाम, उन्हीं का यहाँ पर पासबुक अभी दिखा पाएगा। यह नया अपडेट आया है, यहाँ पर मार्च का अपडेट आया है कि जिसका अभी पैसा देखना है उनको अभी पहले यहाँ पर नॉमिनी का नाम ऐड करना होगा। नॉमिनी का नाम कैसे ऐड करना है उसका आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। उसके लिए मैं एक आपको संपूर्ण जानकारी, उसका मैं एक संपूर्ण जानकारी दे दूंगा कि आपको नॉमिनी का नाम कैसे ऐड करना है। उसके लिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दिया कि आपको पासबुक किस लिए नहीं दिखा रहा था, और यहाँ पर आप देखेंगे तो क्लेम और जो भी किए होंगे यहाँ पर आपको सारा डिटेल यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर लॉग आउट हो जाता हूँ। लॉग आउट होने के बाद आपको यहाँ पर पूरे सर्विस दिखा दूँगा पैसा आपको कहाँ से निकालना है। इनका पैसा निकालने के लिए आपको आएंगे ऑनलाइन सर्विस पर, और यहाँ पर क्या करना है कि आपको इस चार ऑप्शन में से आपको सेलेक्ट करना है क्लेम फॉर 31 और 19, 10C and 10D form को, इसको आप क्लिक कर लेना है। आप जैसे क्लिक करोगे तो पेज कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। पेज इस तरह से ओपन होने के बाद यहाँ पर सारा मेंबर का डिटेल लिखा हुआ रहेगा। जो भी डिटेल यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर क्या-क्या डिटेल है, इनका यहाँ पर नाम दिया गया है और यहाँ पर सभी डिटेल, यहाँ मोबाइल नंबर वगैरह दिया गया है। यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको आना है इस वाले सेक्शन में, और यहाँ पर आपको जो भी आपका PF के साथ जो मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा यानी KYC होगा, जो अकाउंट नंबर KYC होगा, यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर को फिल करना है। इस वाले बॉक्स में अपना अकाउंट नंबर, जो पूरा अकाउंट नंबर है, आप अपना फिल करेंगे। फिल करने के बाद यहाँ पर वेरीफाई वाले सेक्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही आप फॉर्म भर दोगे, यानी कि यहाँ पर ये वाला आप अकाउंट नंबर भर दोगे तो आपको कुछ डिटेल ऐसा शो होगा। जैसे मैं आपको फिल करके शो कर देता हूँ कैसा आपको दिखता है। जैसे कि मैं यहाँ पर अकाउंट नंबर यहाँ पर फिल कर चुका हूँ। इसके बाद वेरीफाई वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर यस और नो करने का सेक्शन आएगा। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको यस कर देना है। आप यस करोगे तो यहाँ पर आपको देख पा रहे होंगे कि आपका अकाउंट नंबर जो है यहाँ पर वेरीफाई का टिक आउट लग चुका है। तो आपको इस तरह से वेरीफाई का टिक आउट लगेगा तभी आपका डिटेल सही होगा, अन्यथा अगर नहीं लगता इस तरह का तो आपको डिटेल गलत होगा। तो आप दोबारा से आप टिक आउट करके यहाँ पर इस तरह का यानी कि वेरिफिकेशन कर लेंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ पर प्रोसीड टू Online PF पर क्लिक करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, तो इस वाले सेक्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको पेज कुछ ऐसा आएगा।
तो आपको पेज इस तरह से कुछ देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप अपना सारा डिटेल मिला लेंगे और इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर एक नीचे ऑप्शन है, यहाँ पर I want to apply for, तो इस वाले सेक्शन पर चले आना है और यहाँ पर आपको टिक बॉक्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको लिखा लिखा गया है only PF withdrawal form 19 और इसके बाद only pension withdrawal form 10C, यानी कि आप अगर पेंशन निकालना चाहते हैं या PF निकालना चाहते हैं तो अपने अनुसार यहाँ पर फॉर्म को चूज करेंगे। जैसे यहाँ पर मैं PF निकालना चाहता हूँ, केवल PF का पैसा, और पेंशन का पैसा अगर निकालना चाहते हैं PF पेंशन का भी निकाल सकते हैं। तो मैं केवल यहाँ पर PF का पैसा निकालने के लिए दिखाऊंगा। तो यहाँ पर ओनली PF वाले नाइनटीन फॉर्म पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ आपको क्या करना है कि थोड़ा सा नीचे आएंगे। यहाँ पर अब आता है यहाँ पर ऑप्शन एक अपलोड फॉर्म फिफ्टीन जी, यानी कि यहाँ पर फिफ्टीन जी फॉर्म कब अपलोड करना होगा। जैसे कि आपका पैसा आपका PF का जो है आपको पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है PF का पैसा, तो यहाँ पर आपका फॉर्म फिफ्टीन जी यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो फॉर्म फिफ्टीन जी अपलोड करने के बाद आपको पचास हज़ार से पैसा अगर अधिक होगा तो आप निकाल सकते सकते हैं। अगर पचास हज़ार रुपये से कम अगर PF का पैसा होगा तो यहाँ पर फॉर्म फिफ्टीन जी का यहाँ अपलोड करना ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ये ऑप्शनल है। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर एम्प्लॉय एड्रेस है, यहाँ पर अपना एड्रेस फिलअप कर लेना है, जो भी आपका एड्रेस है अपना फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर upload scan copy of cheque या पासबुक, यहाँ पर आपका बैंक का जो पासबुक होगा या चेक होगा आपको यहाँ पर अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद यहाँ पर व्यू पर क्लिक करके चेक कर लेंगे कि आपका अपलोड हुआ है अथवा नहीं। यहाँ पर आप ध्यान दें कि पी आप जो बैंक का जो पासबुक अपलोड करना है आपको जेपीजी डालना है या पीडीएफ डालना है। तो यहाँ पर जेपीजी या पीडीएफ कोई ही यहाँ पर यहाँ पर जेपीजी या पीडीएफ कोई भी यहाँ पर फॉर्म डाल सकते हैं। यहाँ पर इसके लिए आपको यहाँ पर दिया गया है मैक्सिमम और मिनिमम फाइल का साइज़, यहाँ पर 100 के बी मिनिमम होना चाहिए और मैक्सिमम 500 के बी होना चाहिए। यानी कि पूरी तरह से आपका डॉक्यूमेंट जो होगा आपको क्लियर यानी साफ साफ होना चाहिए, नहीं तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। तो आप यहाँ पर थोड़ा सा और नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर चूज करके आपको डॉक्यूमेंट सभी बना लेना है। बनाने के बाद यहाँ पर आपको एक दिया गया है I agree का ऑप्शन, यहाँ पर I agree करेंगे। इसके बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस में शो कर रहा हूँ। तो मैं अपना यहाँ पर सारा डिटेल फिल कर चुका हूँ, जैसा कि यहाँ पर विलेज और पोस्ट ऑफिस वगैरह जो भी यहाँ पर मैंने एड्रेस फिलअप कर लिया है। मैं यहाँ पर फिफ्टीन जी फॉर्म यहाँ पर अपलोड नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पर मेरे पास यहाँ पर पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा अमाउंट नहीं निकालना है। तो जो भी अमाउंट होगा आपको यहाँ पर निकल जाए। यहाँ पर आपको पासबुक केवल अपलोड करना है। पासबुक अपलोड करने के लिए मैं यहाँ पर आ गया हूँ और मैं जो पासबुक बना कर रखा हूँ यहाँ पर पासबुक को यहाँ पर चूज कर लेता हूँ। इसके बाद ओपन वाले पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको व्यू पर क्लिक करके आप यहाँ से पासबुक चेक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर चेक कर लिया हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ टर्म एंड कंडीशन एक दिया गया है जो आपको यहाँ पर दिखाया दिखाया था मैं। यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन है, यहाँ पर कंडीशन को अप्लाई करना है। जैसे यहाँ पर अप्लाई कर लेता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आता है गेट आधार ओटीपी, यानी कि जो आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड होगा। ओटीपी सेंड होने के बाद आपको यहाँ पर ओटीपी को दर्ज कर लेना। तो चलिए मैं यहाँ पर ओटीपी सेंड वाला पर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर जैसे तो यहाँ पर आपको ओटीपी फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, आधार का जो ओटीपी आया होगा यहाँ पर फिलअप करेंगे। फिलअप करने के बाद यहाँ पर validate and submit claim form पर क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पर मैं ओ टी पी फिलअप कर चुका हूँ। इसके बाद वैलिडेट ओ टी पी सबमिट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपका सभी डिटेल सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर मेरा क्लेम हो चुका है, यानी कि मैंने जो यहाँ पर पैसा निकालने के लिए जो क्लेम कर रहा था, यानी कि तो मेरा यहाँ पर क्लेम हो चुका है। क्लेम होने के बाद आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ लिखा हुआ है O T P has been verified, E K Y C upload, P F final withdrawal claim form submitted successful on unfilled portal, please click here to view PDF. यहाँ से आप पीडीएफ यानी कि रिसीविंग को प्राप्त कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर रिसीविंग क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका रिसीविंग प्राप्त ये हो जाएगा। ये क्या करना है कि आपको प्रिंट करके रख लेना है और यहाँ प्रिंट करके नहीं भी रख सकते, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। आप इसे प्रिंट करके रखें या नहीं रखें उससे कोई मतलब नहीं है। आप जैसे ही आप आईडी अपना लॉगिन करोगे तो आप आईडी लॉगिन करोगे तो ये आपको क्लेम का फॉर्म आ जाएगा। तो ये आपको कस्टमर का देने दे सकते हैं ये आप अपने निकाल को। तो यही थी छोटी सी अपडेट। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। PF से रिलेटेड अभी तक आपको अगर समझ में नहीं आया होगा कि कैसे कैसे कौन सा पैसा कैसा निकला तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। उसके लिए मैं आपको पूरी तरह से कंप्लीट वीडियो बताऊंगा, वीडियो में बनाकर बता दूंगा ताकि आपको पूरी तरह से कंप्लीट जानकारी हो जाए। मैं इसमें केवल बताया था आपको PF का पैसा निकालने कि PF का पैसा कैसे निकाला जाता है। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।